दोस्तों अगर railway या SSC के लिए तयारी कर रहे हो आप लोग के लिए बहुत ही important multiple choice question का ebook prepare करके रखाऊं description में link दिया हुआ है जैसे कि railway का NTPC अभी आने वाला है railway का JEE अभी online चालू है group DLP बहुत ही technical और non-technical बहुत important MCQ question जो आप लोग के लिए description में link दे रखाऊं उदर से आप download कर सकती हो बहुत ही अच्छा book है दोस्तों आप लोग के लिए specially मेरे द्वारा बनाया गया है hello दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है हमारे youtube channel को दोस्तों यहां पे railway के तरफ से एक बहुत बड़ा recruitment आने वाला है आप सोब को पता होगा 2019 में अच्छा खासा वेकेंसी आने वाला है जो वेकेंसी निकल के आएगा वो NTPC, Goods Guard और ASM उसका एक officially notification आ चुका है कब तक आपकी application आएगा और कौनसा कौनसा post में आने वाला है इसका fast test online कब से start होने वाला है उसके regarding बहुत बड़ा update निकल के आ रहा है जिसके पास 10th, 12th और degree है उन लोग ने apply कर सकते हैं यहाँ पे officially एक circular जारी किया गया है तो दोस्तो वीडियो को end तक देखें मैं आपको सारे जानकरी देने वाला हूँ वीडियो अच्छा लगेगा जरूर लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि रेल्वे का हर फ़ल का update आपके पास पहुंचाता हूँ recruitment के regarding दोस्तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगी यहाँ पे एक circular जारी किया गया है यहाँ पे subject के जगह में देख सकते हो recruitment on railway against direct quota तो direct quota के wise यहाँ पे एक निया recruitment होने जा रहा है और दोस्तो आप लोग को यहाँ पे दिखा देता हूँ date का देख सकते हो दोस्तो जो यह circular जारी किया गया है 5th February 2019 मतलब आज 6th February है काल के date में यह circular जारी किया गया है यह आप देख सकते हो दोस्तो circular number है और यहाँ पे देख सकते हो chairman railway board और यहाँ पे subject के जागा में देख सकते हो my dear general manager subject यहाँ पे recruitment on railway against direct quota तो दोस्तो यहाँ पे आप सब भी को पता होगा railway minister Pius Goyle officially announcement किये थे कि 2.31 lakh recruitment होने वाला है 2019 और 20 के अंदर तो यहाँ पे 2 page में होने वाला है 2019 में 1 page होगा 2020 में 1 page होगा तो यहाँ पे 2019 के अंदर जो fast page होने वाला है उसके regarding यह notice जारी किया गया है आप लोग को man man important point इस notice के जरिया में आप लोग को बताऊंगा कौन सा कौन सा post में आएगा vacancy और कब तक यह vacancy आ सकता है तो दोस्तो आप लोग को पताऊगा यह जो notice है यह internal notice है मतलब सभी general manager को यह notice जारी किया गया है तो क्या क्यों जारी किया गया है आप लोग को बताऊंगा तो दोस्तो subject के नीचे आओगी तो यहाँ पे दोस्तो देख सकते हो लिखा गया it has been declared to fill of vacancy on the railway by induction of staff from the open market against various direct recruitment quota this has been done on the priority दोस्तो यहाँ पे बोला जारा है कि आपकी railway का जो recruitment होने बाला है यह 2019 के लिए vacancy निकल के आएगा this has been done on priority यह priority के wise यहाँ पे आपको करना पड़ेगा general manager को यह notice किया गया है तो उसके बाद so that employment notification and recruitment plan can be finalized तो दोस्तो यहाँ पे बोला जारा है कि इसको आपको priority में लेना पड़ेगा उसके बाद employment notification और recruitment plan किया जा सकता है तो दोस्तो इसके नीचे आओगी the following action may therefore be taken by you on priority base यहाँ पे बोला जारा है कि यह सारे आपको लेना पड़ेगा और priority base में सबसे importantly इसको लेना पड़ेगा तो point one को आप लोग को आना पड़ेगा दोस्तो point one में लिखा गया है workout the category wise vacancy position on the first first 2019 for the direct different department यहाँ पे बोला जारा है कि workout मतलब आपको एक लिखना पड़ेगा एक cheat बनाना पड़ेगा आपकी list बनाना पड़ेगा category wise vacancy position on the first first 2019 2019 तक आपकी first january 2019 तक कितना vacancy है आपकी department wise तो उसको एक cheat बनाना पड़ेगा एक sheet बनाना पड़ेगा you may also work out anticipated vacancy in the next two years up to 31st March 2021 तो दोस्तों यहाँ पे बोला जारा है कि उसके साथ आपको एक cheat बनाना चार्ट परप्यार करना पड़ेगा आपकी anticipated vacancy expected vacancy अगले दो साल के लिए तो 21 तक यहाँ पे लिखा गया है इससे पहले fuse goal officially announcement किया गया है अगले 21 तक जितना भी retirement होने वाला है उसके लिए भी vacancy निकल के आएगा तो दोस्तों यह fast point आप लोग के लिए बहुत ही important है उसके बात हम आएंगे last point में point number 3 में और दोस्तों आप लोग बोले होंगे कि यह notice fact है दोस्तों यह original है यह सारे general manager को यहाँ पे गया है और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो विनोध कुमार यादव यहाँ पे इनका sign भी है दोस्तों हम तीन नंबर को आते हैं तीन नंबर का जो लिखा गया है आपको important point बताऊंगा the ORIMS shall be opened from 11th February 2019 onward the work should be completed latest by 14th February 2019 तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपकी एक online form खोलेगा ORIMS यह जो है वो खोलेगा कब से की 11th February से लेके 14th February तक उसी के अंदर आपकी जो demand है जितना भी vacancy है यह सारे आपके पास हो जाना चाहिए दोस्तों उसके बात यहाँ पे लिखा गया है it may be ensured that priority is given for the category field through the NTPC graduate, NTPC undergraduate, paramedical and level 1 यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप लोग को focus करना पड़ेगा NTPC का जो vacancy निकलता है वो graduate level के लिए और NTPC undergraduate मतलब 12th level और graduation level और यहाँ पे दोस्तों level 1, level 1 मतलब आपकी group D level 1 जो है group D और paramedical staff यह सारे के लिए आपकी focus करना पड़ेगा इसके लिए आपको notification निकालना पड़ेगा तो यह सारे आप लोग दोस्तों general manager को यह notice गया है तो आप लोग दोस्तों देख सकते हो कब तक निकल सकता है यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो 11th February से 14th February यह लोगोंने demand करेंगे उसके बाद दोस्तों 10-15 दिन के अंदर आप लोग को आपकी official notification पहुँच जाएगा तो तब तक थोड़ा wait करना पड़ेगा उमीद है कि आपकी February लास्ट तक आपकी final notification आ सकता है तब तक आपकी जोरदार तयारी में लग जाएए तब तक चैनल को subscribe करके रखिए ताकि आप लोग को जब भी final notification आ जाए गया आपको मैं describe कर सकूँ कैसे आपको apply करना है क्या-क्या eligibility criteria जर तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक बाई बाई जाए हैं